जापान के कुछ ऐसे आविष्कार जिसे देखकर आपको भी लगेगा जापान 2050 में जी रहा है। नंबर एक, कलर चेंजिंग क्लोथ। अभी तक आपने स्मार्टफोन और कई स्मार्ट चीजों का इस्तेमाल किया होगा, लेकिन जापान के लोग स्मार्ट ड्रेस का भी इस्तेमाल करते हैं। यानी आप अपने कपड़े के कलर को अपने मनचाहे कलर में बदल सकते हैं। यानी जापानीज लोगों को अलग-अलग पार्टी के लिए अलग-अलग तरह के कपड़े नहीं खरीदने पड़ते। नंबर दो, इंटेलिजेंट पार्किंग चेयर। जापानीज लोग अपने ऑफिस में बहुत ही स्मार्ट और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस वाली चेयर का उपयोग करते हैं। ये दुनिया की पहली ऑटोमेटिक चेयर है। इस चेयर के सामने ताली बजाते ही ये अपनी जगह पर सेट हो जाते हैं। इस चेयर को इंटेलिजेंट पार्किंग असिस्टेंट पर बनाया गया है। ये चेयर 360 डिग्री भी घूम सकती है। ये काफी कंफर्टेबल चेयर है जिसे वाईफाई द्वारा भी कंट्रोल किया जा सकता है। नंबर तीन, शोनन मोनोरेल ट्रेन। आपने ट्रैक के ऊपर चलने वाली ट्रेन तो बहुत देखी होगी, लेकिन जापान में ट्रैक के नीचे भी ट्रेन चलती है, जिसे शोनन मोनोरेल ट्रेन कहा जाता है। मोनोरेल एक ऐसी ट्रेन है जो कि रेलवे लाइन पर नहीं बल्कि एक बीम के सहारे नीचे लटकर चलती है। इसका ट्रैक रास्ते से लगभग 10 फीट या इससे भी अधिक ऊंचाई पर बनाया जाता है, जिससे कि यात्रियों को ट्रैफिक से काफी आराम मिलता है। नंबर चार, monorail track of the train. ये दुनिया का एक ऐसा रेलवे ट्रैक है जहां पर एक साथ चार ट्रैक बनाए गए हैं और ये ट्रैक जब ट्रेन आने वाले होती है तो उसका पता ट्रैक को पहले से ही चल जाता है। ट्रेन के स्टेशन के हिसाब से ट्रैक चेंज होते रहते हैं। इसका डिजाइन कुछ इस तरह से किया गया है कि ट्रैक सेंसर के हिसाब से ट्रेन की टाइमिंग के हिसाब से चेंज होते रहते हैं। नंबर पांच, प्लास्टिक वेंडिंग मशीन। दुनिया भर में प्लास्टिक की समस्या से हर कोई परेशान है, क्योंकि इसे नष्ट नहीं किया जा सकता और इसे जलाने पर भी बहुत ज्यादा पोल्यूशन फैलता है। इसलिए प्लास्टिक को रिसाइकल करने के लिए जापान के रेलवे स्टेशनों पर वेंडिंग मशीन लगाए गए हैं। ये मशीन प्लास्टिक की खाली बोतल के बदले लोगों को पैसा देती है। जापान के कई मेट्रो स्टेशनों में ये वेंडिंग मशीन लगाए गए हैं। नंबर छह, हाईवे थ्रू बिल्डिंग। जापान में एक ऐसा हाईवे भी है जो बिल्डिंग के बीच से होकर गुजरता है। पहली बार देखने पर आपको शायद यकीन ना हो, लेकिन इस खूबसूरत नज़ारे को देखकर हर कोई हैरान हो जाता है। ऐसी अजीबोगरीब चीज आपको सिर्फ जापान में ही देखने को मिलेगी। दरअसल यहाँ एक हाईवे बनना था, लेकिन इस जमीन के मालिक ने सरकार को जमीन देने से मना कर दिया, जिसके चलते जापानी सरकार को इस बिल्डिंग के छह, सात और आठवें फ्लोर पर हाईवे बनाना पड़ा। नंबर सात, टॉयलेट्स इन एलिवेटर। दुनिया भर में ऑफिस, बिल्डिंग और होटल रूम में जल्दी पहुंचने के लिए एलिवेटर्स लगे होते हैं, लेकिन जापान के इन एलिवेटर में टॉयलेट की भी सुविधा होती है, क्योंकि कभी-कभार अचानक बिल्डिंग्स की लाइट चली जाती है। ऐसे में लिफ्ट में फंसे लोगों को परेशानी ना हो, इसलिए एलिवेटर में भी टॉयलेट की सुविधा दी गई है। नंबर आठ, हाई स्पीड ट्रेन। जापान में चलने वाली स्पीड ट्रेन को मैगलेव ट्रेन भी कहा जाता है, जो एक बहुत बड़े पैमाने पर चुंबकीय शक्ति के सहारे चलती है, जिसको मैग्नेटिक लेविटेशन कहा जाता है, और ये ट्रेन बिना पहियों के चलती है। मैगलेव ट्रेन को 2 दिसंबर साल 2003 को बनाया गया था, जिसकी स्पीड पाँच इक्यासी किलोमीटर प्रति घंटा थी। अगर आप इस ट्रेन को देखने के लिए खड़े रहेंगे तो पक्का आप डर जाएँगे, क्योंकि इसके स्पीड ही इतनी ज़्यादा है। नंबर नौ, ऑटोमेटिक डोर। भारत में रेलवे प्लेटफॉर्म में भीड़ की वजह से हर दिन कई लोग दुर्घटना के शिकार हो जाते हैं, लेकिन जापान में लोगों को दुर्घटना से बचाने के लिए प्लेटफॉर्म पर ऑटोमेटिक डोर लगाए जाते हैं, जो ट्रेन के रुकने पर ही खुलता है और ट्रेन के चलते ही ये बंद हो जाता है। इस तरह से हर साल कई लोगों की जान बच जाती है।